हेलो बच्चों, आज की कक्षा में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आप आज स्पर्श भाग एक का पाठ चार, धर्म की आड़ पढ़ेंगे। वैसे तो ये पाठ में किताब में बुक आपके इसका, इसकी संख्या है पाठ सात, परंतु हमारे पाठ्यक्रम के अनुसार इसका इस पाठ की संख्या है चार। तो हम धर्म की आड़ के प्रश्न उत्तर पर चर्चा करेंगे, प्रश्न उत्तर की पुनरावृत्ति करेंगे। तो सबसे पहले पाठ के बारे में संक्षेप में बता देती हूँ, अत्यंत संक्षेप में बताऊंगी। पाठ जो है धर्म धर्म की आड़ गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा रचित है। इस पाठ में लेखक ने धर्म के नाम पर लोगों को आपस में लड़ाने भिड़ाने का जो लड़ा भिड़ा के स्वार्थ सिद्ध करते हैं चालाक किस्म के आदमी, उनके बारे पर, उनके बारे में कहा है, उन पर कटाक्ष किया है, व्यंग किया है। लेखक का मानना है कि इस समय देश की धूम है, देश में धर्म की ही धूम है। धर्म और ईमान के नाम पर लोगों को लड़ाए भिड़ाए जाते हैं और उत्पात किए जाते हैं। रमुआ पासी और बुद्धू मियाँ, जो कि एक काल्पनिक नाम है धर्म के प्रतीक के रूप में, इनको आपस में धर्म और ईमान के नाम से लड़ाया भिड़ाया जाता है। और ये केवल देश के एक शहर की बात नहीं है, ये सभी शहरों में ऐसा ही हो रहा है। आम आदमी बिना कुछ समझे बूझे इनकी बातों में आ जाता है और इनकी संकेतों पे चलता है, जिससे कि इन स्वार्थी लोगों का आसन मजबूत होता है, उनकी, उनका आसन ऊंचा होता है, उनका नेतृत्व मजबूत होता है और वे अपना स्वार्थ सिद्ध कर लेते हैं। आम आदमी धर्म के तत्वों को नहीं जानता, उसके मूल रूप को नहीं जानता और वह तो यही समझता है कि धर्म और ईमान की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दे देना ही उचित है। इसी का लाभ उठाकर ये चालाक और स्वार्थी लोग लोगों को भड़का देते हैं और वे इस तरह से देश में दंगे और फसाद होते हैं। पाश्चात्य देशों में धनी और गरीब का के संघर्ष का कारण सा, के कारण साम्यवाद का जन्म हुआ। हमारे देश में ऐसी स्थिति नहीं है, परंतु धर्म के नाम पर करोड़ों लोगों की शक्ति का दुरुपयोग यहाँ पे किया जाता है। इसका लाभ कुछ स्वार्थी लोग उठा ले, उठाते हैं और धर्म और ईमान के नाम पर किए जाने वाले जो भीषण व्यापार हैं, इनको रोकने के लिए लेखक ने ये कहा है कि हमको दृढ़तापूर्वक, साहसपूर्वक इनका विरोध करना होगा, तभी हम इन झगड़ों को दूर कर सकते हैं, इनसे देश को मुक्त कर सकते हैं। लेखक का विचार है कि देश के प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म को अपने ढंग से मानने का की स्वतंत्रता होनी चाहिए। कोई भी व्यक्ति किसी के दबाव में आकर धर्म ग्रहण न करे। धर्म और ईमान मन का सौदा होना चाहिए, ईश्वर और आत्मा का सौदा होना चाहिए। आत्मा को शुद्ध और पवित्र करने का साधन होना चाहिए। इसमें किसी दूसरे की स्वाधीनता की हानि को हानि पहुंचाने का आ, कोई हक नहीं है। दो भिन्न धर्मों के जो मानने वाले लोग हैं उनके बीच में टकराव टकराव नहीं होनी चाहिए। यदि कोई ऐसा करता है तो उसको इसका उसके इस कार्य को देश की स्वाधीनता के विरुद्ध समझा जाना चाहिए। लेखक ने स्वाधीनता संग्राम के दिनों में उस समय जब मौलाना अब्दुल बारी और शंकराचार्य जैसे लोगों को देश के, देश में मजहबी धर्म पागलपन और प्रपंच पैदा, उत्पात करने के लिए मुख्य कारण बताया है। उन्होंने कहा है कि इन धर्माचार्यों को जब स्वाधीनता संग्राम की लड़ाई में स्थान दिया, महत्व दिया गया तो उसी का परिणाम है कि आज देश में दंगे फसाद इस प्रकार धर्म के नाम पर किए जा रहे हैं। वे कहते हैं कि जो धार्मिक कृत्य हैं, जैसे अजान देना, नाक दबाना, शंख बजाना, पाँच वक्ता नमाज़, ये सब जो है कह रहे हैं कि ये चरित्र को, ये आत्मा को शुद्ध पवित्र नहीं करते हैं, बल्कि ये जो है एक तरह से रिश्वत देना है, ईश्वर को रिश्वत देने की तरह है वास्तव में। और ये धर्म का कोई इससे धर्म का स्वरूप व्यक्त नहीं होता है, बल्कि जो व्यक्ति शुद्धाचारी है, सदाचार का पालन करता है, वही वास्तव में धर्म का पालन करता है, ऐसा लेखक का मानना है। वे कहते हैं कि खुद को जिस ये ईश्वर को खुश करने के लिए लोग तरह तरह के कर्मकांड करते हैं, वो एक तरह से बेईमानी है। उसे अपने आचरण को सुधारना चाहिए। ऐसे जो आडंबरी धार्मिक कृत्य हैं, उन कृत्यों से करने वालों, इन आडंबरी जो धार्मिक लोग हैं, जो ये बाहरी दिखावा करते हैं, उनसे लेखक ने नास्तिकों को अच्छा माना है। कहते हैं कम से कम नास्तिक जो है वो सीधी सादी जो मूर्ख जनता है उसको बरगलाने का कार्य तो नहीं करती, वह तो लोगों को लोगों की सहायता, उनके दुख दुख सुख दुख में भागीदारी करने का कार्य करती है। इसीलिए वह लाख गुना वे लोग अच्छे हैं, नास्तिक लोग अच्छे हैं इन धार्मिक तथाकथित धार्मिक लोगों से। जिसका आचरण अच्छा है, दूसरों के सुख दुख का ध्यान रखता है और धर्म ईमान के नाम पर लोगों को लड़वाता नहीं है, वास्तव में आने वाला कल जो है उन्हीं को पूछेगा, उन्हीं का सम्मान करेगा। और ये जो दिखावा करने वाले और अपने स्वार्थ सिद्धि करने वाले जो लोग हैं और धर्म के नाम पर एक दूसरे से लड़ने वाले लोग हैं, आने वाला कल उन्हें कोई भी स्थान, समाज में कोई भी स्थान महत्व नहीं देगा। ये है पाठ का सारांश। अब हम लोग पाठ के पहले, पाठ के प्रश्न को पहले करेंगे और फिर उसके बाद पाठ से संबंधित अन्य प्रश्नों पर भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग पाठ के प्रश्न करते हैं। पहला प्रश्न है इसमें, आज धर्म के नाम पर क्या-क्या हो रहे हैं? आज धर्म के नाम पर क्या-क्या हो रहे हैं? जैसा कि आप लोगों ने पाठ में पढ़ा कि आज धर्म के नाम पर धूर्त लोग जो है लोगों का शोषण कर रहे हैं, सीधी सादी जनता का शोषण कर रहे हैं। धर्म के नाम पर दंगे फसाद करवाए जा रहे हैं और नाना प्रकार के उत्पात किए जा रहे हैं। ये है पहले प्रश्न का उत्तर। दूसरा प्रश्न है कि धर्म के व्यापार को रोकने के लिए क्या उद्योग होना चाहिए? लेखक पाठ में लेखक ने कहा है कि धर्म के इस व्यापार को रोकने के लिए हमें दृढ़ना, दृढ़तापूर्वक धार्मिक उत्पात का विरोध करना चाहिए और हमें ऐसे लोगों का, ऐसे लोगों का विरोध करना चाहिए जो धूर्तता के जाल में लोगों को फंसा लेते हैं और अपनी बुद्धि का प्रयोग कर, और हमें अपनी बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए। इन धूर्त लोगों को आस, का आसन ऊंचा नहीं करना चाहिए और इनको, इनसे हमें, इन धूर्त लोगों से हमें बचना चाहिए। अगला प्रश्न है, लेखक के अनुसार स्वाधीनता आंदोलन का कौन सा दिन सबसे बुरा दिन था? अभी अभी आपको हमने बताया और आपने पाठ में भी पढ़ा है पढ़ा है कि लेखक ने के अनुसार स्वाधीनता आंदोलन का वह दिन सबसे बुरा दिन था जिस दिन स्वाधीनता के लिए मुल्ला मौलवियों व धर्माचार्यों को आवश्यकता से अधिक महत्व दे दिया गया। ऐसा करने पर हमने स्वाधीनता के आंदोलन में अपनों, अपने को एक कदम पीछे कर दिया। इस, उसी पाप का फल हमें आज तक भुगतना पड़ रहा है। ये है इस प्रश्न का उत्तर। अब अगला प्रश्न है कि साधा, अगला प्रश्न है साधारण के, साधारण से साधारण आदमी तक के लिए, तक के दिल में क्या बात अच्छी तरह से बैठी हुई है? ये है अगला प्रश्न कि साधारण से साधारण व्यक्ति तक के दिल में क्या बात आ, सबसे स, की अच्छी तरह से बैठी हुई है। इस प्रश्न का उत्तर है।
जैसा कि आपने पाठ में पढ़ा कि पाठ में लेखक ने बताया है कि साधारण से साधारण आदमी के दिल में यह बात अच्छी तरह से घर करके बैठ, घर कर गई है कि हमें धर्म के सम्मान के लिए अपने प्राण दे देना उचित है। साधारण आदमी धर्म के तत्वों को नहीं समझते, पर धर्म के नाम पर भड़क जाते हैं। ये पाठ में लेखक ने बताया। तो इस प्रश्न का जवाब ये होगा कि साधारण से साधारण व्यक्ति अपने दिल में इस बात को बैठा लिया है कि धर्म के सम्मान के लिए हमें प्राण दे देना चाहिए, हम ये प्राण दे देना हमारे लिए उचित है। तो इस प्रकार इसी उनके धर्म के बारे में यदि कोई कुछ कहता है तो तुरंत वे उबल पड़ते हैं और उसका विरोध करने के लिए जान लेने और जान देने को तैयार हो जाते हैं। अब अगला प्रश्न है, धर्म के स्पष्ट चिन्ह क्या है? ये प्रश्न लेखक ने कहा, पूछा, पाठ में बताया कि धर्म के स्पष्ट चिन्ह है शुद्धाचरण और सदाचार का पालन करना। धर्म के यही दो स्पष्ट चिन्ह हैं, एक तो शुद्ध आचरण और दूसरा सदाचार का पालन करना। वास्तव में यही सच्चा धर्म है, सच्चे धर्म का मार्ग यही है और सच्चा धार्मिक व्यक्ति वही है जो शुद्धाचारी हो, सदाचारी हो और सदाचार के रास्ते पे चलकर वे वह जो है आगे बढ़ रहा है, जिसके अंदर सज्जनता हो, भलमनसाहत हो, न कि जो धार्मिक कृत्य है, कर्मकांड है, उस पर उसका वो अनुसरण कर रहा है और वह ऐसा करना लेखक के विचार से दिखावा मात्र है। ठीक है, अब हम लोग आगे का प्रश्न करेंगे। इस प्रश्न में उत्तर थोड़े बड़े होंगे, 25 से 30 शब्दों के ये प्रश्न है। प्रश्न है, चलते पुर्जे लोग धर्म के नाम पर क्या करते हैं? ये प्रश्न है कि चलते पुर्जे लोग धर्म के नाम पर क्या करते हैं। चलते पुर्जे लोग, आप जानते हैं कि धर्म पाठ में आपने पढ़ा है कि चलते पुर्जे पुर्जे लोग जो है धर्म के नाम पर लोगों को मूर्ख बनाते हैं, लोगों की शक्तियों का दुरुपयोग करते हैं, उनके उत्साह का, उनके ऊर्जा का दुरुपयोग करते हैं और उनको भड़का करके वे अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं। तो उन्हीं मूर्खों के आधार पर वे अपना बड़प्पन और नेतृत्व कायम रखते हैं। ये लोग दूसरों की, दूसरों को अपनी चतुराई से दबाते हैं, बरगलाते हैं और अपनी मनमानी करते हैं, मनचाही कामनाओं को पूरी करवाते हैं। स्वयं कुछ करने या करे या न करे, परंतु वे दूसरों की शक्ति, उनकी कामनाओं को पूरा करने दूसरे जो है दूसरों की शक्ति का दुरुपयोग करके अपनी कामनाओं की पूर्ति करते हैं और ये उनकी जो जीवन जीवनचर्या है इसी चतुराई के आधार पर चलती है। ये है पाठ का पहला प्रश्न जो कि पच्चीस से तीस शब्दों का लिखा जाना है। अब दूसरा प्रश्न इसमें पूछा गया है कि चालाक लोग साधारण आदमी की किस अवस्था का लाभ उठाते हैं? चालाक लोग साधारण आदमी की किस अवस्था का लाभ उठाते हैं, ये दूसरा प्रश्न पूछा गया है। दूसरे प्रश्न के जवाब के अनुसार के रूप में हम ये कह सकते हैं कि चालाक लोग साधारण आदमी की धर्म के प्रति जो निष्ठा है उसका लाभ उठाते हैं। साधारण आदमी को धर्म के बारे में अधिक जानना, साधारण आदमी धर्म के बारे में अधिक नहीं जानता है और लोग उसकी अज्ञानता का लाभ उठाकर उसकी शक्तियों को और उसके उत्साह का शोषण करते हैं। साधारण आदमी उन लोगों के भड़कावे में और बहकावे में आ जाता है और चालाक आदमी अनेक प्रकार से उनको बहका कर अपने स्वार्थ की पूर्ति करता है। वह आस्थावान धार्मिक लोगों को मरने मारने पर आमादा कर देता है और इस प्रकार चालाक आदमी का काम बन जाता है और वह अपने नेतृत्व और बड़प्पन को कायम रखता है। ये है चालाक आदमी का लक्षण। चालाक आदमी इस प्रकार से अपने स्वार्थ सिद्धि करता है और अपने आसन को ऊंचा करता है। अब अगला प्रश्न है, आने वाले आने वाला समय किस प्रकार के धर्म को टिकने नहीं देगा? ये लेखक ने ये बताया कि आने वाला समय जो व्यक्ति अपने धर्म के नाम पर लोगों को ठगते हैं, बरगलाते हैं, बहकाते हैं, भड़काते हैं, ऐसे लोगों को टिकने नहीं देगा, ऐसा लेखक ने पाठ में अपने विचारों को व्यक्त करते हुए कहा है। अब हम ये इसका उत्तर देखते हैं कैसे लिखा जा सकता है। कह रहे हैं कि यहाँ पे हम कह सकते हैं, ऐसे प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं कि वे लोग जो धर्म की आड़ लेकर लोगों को आपस में लड़वाते हैं, आने वाला समय उन्हें टिकने नहीं देगा। जन साधारण को समझ में आ गया है कि बेईमानी करने और दूसरों को दुख पहुंचाने की जो आज़ादी है वह धर्म नहीं देता है। जहाँ धार्मिक नेता लोगों को की भावनाओं से खेलता है, ऐसा धर्म शीघ्र नष्ट हो जाएगा।
आगे का प्रश्न है कि कौन सा कार्य देश की स्वाधीनता के विरुद्ध समझा जाएगा? इस प्रश्न का उत्तर हम लोग इस प्रकार दे सकते हैं कि कुछ लोग धर्म की आड़ लेकर अपना स्वार्थ सिद्ध करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों की कुटिल चालों की को देश की स्वाधीनता के विरुद्ध समझा जाएगा। ये लोग अपने स्वार्थ के लिए, अपने स्वयं के स्वार्थ सिद्ध का, अपना स्वयं का स्वार्थ सिद्ध करने के लिए लोगों को बरगलाते हैं, बेईमानी करते हैं और प्रत्येक व्यक्ति धर्म की धर्म को मानने के लिए कह रहे हैं स्वतंत्र होना चाहिए और उसका मन जिस प्रकार करेगा वह उसी प्रकार की पूजा अर्चना करेगा। उसकी स्वाधीनता को कुचलने का प्रयास, वह ज़बरदस्ती उसे धर्म को मनवाने से रोकने का प्रयास देश की स्वाधीनता के विरुद्ध समझा जाएगा। ये कार्य जो है देश की स्वाधीनता के विरुद्ध समझा जाएगा। अब अगला प्रश्न है, पाश्चात्य देशों में धनी और निर्धन लोगों के में क्या अंतर है? पाश्चात्य देशों में धनी और निर्धन लोगों में क्या अंतर है, ये अगला प्रश्न है। पाश्चात्य देशों में धनी और निर्धन, जो धनी लोगों की ऊंची ऊंची इमारतें हैं, अट्टालिकाएँ हैं, वे गरीब लोगों की झोपड़ी का मजाक बनाती हैं। उनके अतिरिक्त, इनके, इसके अतिरिक्त उनके पास सभी सुख सुख सुविधाएँ हैं, जबकि गरीब लोगों का शोषण करके ही ये धनी बने हैं। धन का मार्ग दिखाकर, धन का लोभ दिखाकर ये निर्धन लोगों को वश में करते हैं और फिर मनमाना धन पैदा करने के लिए उन्हें कुचलते हैं, दबाते हैं, क्योंकि गरीब लोगों को रोटी के लिए लगातार संघर्ष करना पड़ता है। इतना परिश्रम करने के बाद भी इन्हें झोपड़ियों के में जीवन बिताना पड़ता है। इसी कारण मद जो साम्यवाद और बोल्शेविज्म का जन्म हुआ। अब अगला प्रश्न है पाठ का, कौन से लोग धार्मिक लोगों से अधिक अच्छे हैं? ये पाठ का एक अगला प्रश्न है कि कौन से लोग धार्मिक लोगों से अच्छे हैं। वे यहाँ उत्तर इस प्रकार बताए गए, मतलब इस पाठ में ये कहा गया है कि वे लोग जो ईश्वर को नहीं मानते हैं या किसी मजहब को नहीं मानते हैं और परंतु वे उनका आचरण अच्छा है, वे सदाचारी हैं, वे लोगों के सुख दुख का ख्याल रखते हैं, अपनी स्वार्थ सिद्ध सिद्धि के लिए दूसरों को उकसाते नहीं हैं। इस प्रकार के लोग धार्मिक लोगों से कहीं अच्छे माने जाते हैं। ये लोग किसी धर्म को नहीं मानते, दूसरों की मूर्खता और उनकी जो सिधाई है उसको, उसका गलत फ़ायदा नहीं उठाते और न ही उसका मजाक उड़ाते हैं। अब हमें कुछ प्रश्न ऐसे हैं दिए गए हैं जो पचास से साठ शब्दों में लिखने हैं। इसको मैं संक्षिप्त में आपको बताती हूँ, आप इसका विस्तार से उत्तर लिखेंगे। पहला प्रश्न है, धर्म और ईमान के नाम पर किस किए जाने वाले भीषण व्यापार को कैसे रोका जा सकता है? धर्म और ईमान के नाम पर किए गए भीषण व्यापार को कैसे रोका जा सकता है? पाठ में जैसा कि लेखक ने बताया है, धर्म और ईमान के नाम पर किए जाने वाले भीषण व्यापार को रोकने के लिए हमें साहस और दृढ़ता के साथ काम लेना होगा। हमें उन धूर्त लोगों का पर्दाफाश करना होगा जो धर्म और ईमान के नाम पर दंगे फसाद करवाते हैं, लोगों को आपस में लड़वाते हैं, स्वार्थ पूर्ति के आम के लिए आम आदमी के प्राण भी ले लिए जाते हैं। हमें धर्म के वास्तविक रूप को समझना होगा। धर्म के नाम पर हो रहे जो उद्योग हैं, ढोंग हैं, आडंबर हैं, उनको उनसे स्वयं को बचाना होगा। ये है इस प्रश्न का उत्तर। अगला प्रश्न है, बुद्धि पर मार से संब, के संबंध में लेखक का क्या विचार है? बुद्धि पर मार के संबंध में लेखक का क्या विचार है? बुद्धि पर मार के संबंध में लेखक का विचार कुछ अलग हटके है। वे कह रहे हैं कि बुद्धि पर मार, उनके विचार से बुद्धि का मार, बुद्धि पर मार लो ये का आशय ये है कि लोगों की बुद्धि में ऐसे विचार भरना जिससे वे गुमराह हो जाएं। इससे उनके सोचने समझने की शक्ति नष्ट हो जाती है और लोगों को एक दूसरे के खिलाफ भड़काया जाता है। उनके मन में दूसरे धर्म के प्रति उनके विरुद्ध गलत भावनाएं भरी जाती हैं, गलत धारणाएं भरी जाती हैं और सामान्य लोगों को धर्म और ईमान धर्म और ईमान और आत्मा के नाम पर आपस में लड़वाया जाता है। अगला प्रश्न है, लेखक की दृष्टि में धर्म की भावना कैसी होनी चाहिए? लेखक की दृष्टि में धर्म की भावना कैसी होनी चाहिए? इस प्रश्न का जवाब हम लोग इस प्रकार लिख सकते हैं कि लेखक की दृष्टि में धर्म की भावना पवित्र आचरण और शुद्धाचरण से परिपूर्ण होनी चाहिए। शुद्ध आचरण और मनुष्यता के गुण उसमें होना चाहिए और पशुत्व को समाप्त कर मनुष्यता को फैलाने का कार्य करना चाहिए। धर्म की भावना ईश्वर और आत्मा के पवित्र संबंध स्थापित करने वाली होनी चाहिए। कल्याण की भावना उसमें होनी चाहिए, न कि दूसरों को भड़काने या उकसाने या उनके, उनको नुकसान पहुंचाने की भावना होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी के धर्म संबंधी विचारों पर प्रकाश डालिए। महात्मा गांधी के धर्म संबंधी विचारों पर प्रकाश डालिए। इस प्रश्न का उत्तर है कि महात्मा गांधी धर्म को सर्वोच्च स्थान देते थे। महात्मा गांधी अपने जीवन में धर्म को सर्वोच्च स्थान देते थे और धर्म के बिना वे एक कदम भी चलने को तैयार नहीं थे। उनका धर्म शुद्ध पवित्र भावनाओं से परिपूर्ण था, जिसमें कल्याण की भावनाएँ निहित थीं। वह सत्य और अहिंसा को ही परम धर्म मानते थे और उनके अनुसार धर्म उदारता की रक्षा करता है। इसलिए महात्मा गांधी के अनुसार धर्म में केवल ऊँचे और उदार विचारों का ही स्थान होना चाहिए। ये है इस प्रश्न का उत्तर। अब अगला प्रश्न है कि सबके कल्याण हेतु अपने आचरण को सुधारना क्यों आवश्यक है? सबके कल्याण हेतु अपने आचरण को सुधारना क्यों आवश्यक है, ये अगला प्रश्न है। सबके कल्याण हेतु अपने आचरण को सुधारना इसलिए आवश्यक है क्योंकि आने वाले समय में हमें शुद्ध आचरण और सदाचार के बल पर ही जीवन जीतना होगा। जीवन में हमें तभी सफल जीवन हमें जीना होगा अपने शुद्ध आचरण और पवित्र भावनाओं के साथ। अपने स्वार्थ को छोड़कर जन कल्याण की भावना को मन में लाना होगा और यदि हम अपने आचरण को नहीं सुधारेंगे अपने तो हमारे द्वारा जो किए गए पूज रोज़े हैं, नमाज़ है, पूजा है आदि सब व्यर्थ हो जाएगा। जन जन कल्याण हेतु आचरण में शुद्धता सब सर्वाधिक आवश्यक है, सर्वा, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम लोग जो है इस पाठ के अन्य प्रश्नों को करेंगे, जिसके अंतर्गत ये प्रश्न है, नास्तिक आदमी को लेखक ने अच्छा क्यों माना है? ये प्रश्न है कि नास्तिक आदमी को लेखक ने अच्छा क्यों माना है? इस प्रश्न का उत्तर है कि नास्तिक ले, नास्तिक आदमी को इसलिए अच्छा लेखक ने माना है क्योंकि वे अच्छा आचरण करते हैं। उनके आचरण में शुद्धता है, एक दूसरे की भावनाओं को वो समझने, समझते हैं, उनका सम्मान करते हैं और वे किसी धर्म के चक्कर में पड़कर लोगों को आपस में लड़ाने भिड़ाने का कार्य नहीं करते हैं। अगला प्रश्न है, ईश्वरत्व से मनुष्यत्व का क्या अर्थ है? ईश्वरत्व से मनुष्यत्व का क्या अर्थ है? यहाँ पे इसका अर्थ है, ये इसका प्रश्न का उत्तर होगा। इसमें ले, इससे लेखक का अभिप्राय है कि स्वयं का प्रभुत्व जमा कर लोगों की नज़रों में भगवान बनने से अच्छा है सच्चा मनुष्य बना जाए। स्वयं का प्रभुत्व जमा कर लोगों की नज़रों में अपने आप को ईश्वर बनाना जो है उचित नहीं है। उचित ये है कि हम स्वयं अपने आप को अच्छा बनाएं, मानव मात्र की सेवा करें और जीवन जो है उसी में लगाएं, जीवन को दूसरों के उपकार में समर्पित करें। ये है इस प्रश्न का उत्तर। अगला प्रश्न है, लेखक धार्मिक झगड़ों को कर दूर करने के लिए क्या सुझाव देता है? लेखक धार्मिक झगड़ों को दूर करने के लिए क्या सुझाव देता है? यहाँ पे इस इन, इस प्रश्न का उत्तर है कि लेखक का मानना है कि धर्म और ईमान के नाम पर होने वाले उत्पातों को रोकना चाहिए। तो हमें साहस और दृढ़ता के साथ स्वार्थी तत्वों को बेनकाब करना होगा। यदि हम इन धर्म और ईमान के नाम पर जो लड़ाई होती है, जो झगड़े होते हैं, उत्पात होते हैं, उनको अगर रोकना चाहें तो हमें दृढ़ता के साथ और साहस के साथ इन स्वार्थी तत्वों को रोकना होगा। धर्म और उपासना के मार्ग में किसी प्रकार की बाधा नहीं आने देना दिया जाए और प्रत्येक व्यक्ति अपने धर्म की पूजा, अपने जो अपना जो धर्म है उसकी पूजा अर्चना करने के लिए स्वतंत्र हो। कोई किसी के धर्म के कार्यों में अड़चन न डाले, तभी जो है ये आपस में जो झगड़े हैं धर्म से संबंधित वो दूर हो सकते हैं। अगला प्रश्न है, लेखक गांधी जी के से क्या सीखने के लिए कहता है? लेखक गांधी जी से क्या सीखने के लिए कहता है?
इस प्रश्न का उत्तर है कि लेखक चाहता है कि हम भी गांधी जी से यह सीखें कि हमें अपने जीवन के प्रत्येक क्षेत्र क्षेत्र में धर्म को ही धर्म प्रमुख मानना मानना चाहिए, धर्म के अनुसार ही आचरण करना चाहिए और जिससे हम एक अच्छा समाज बना सकें। ऐसे समाज में धर्म के नाम पर उत्पात नहीं होंगे और सब परस्पर मिलजुल कर रहेंगे। यदि ऐसा समाज बना तो सब मिलजुल कर रहेंगे। अब इसके अलावा ये प्रश्न भी इसमें है कि लोग धर्म के नाम पर क्यों उबल पड़ते हैं? धर्म के नाम पर लोग क्यों उबल पड़ते हैं? साधारण मनुष्यों के सोचने विचारने की शक्ति कम होती है, उनको दूसरे तरह से उनके, उनकी समझ दूसरे तरह की होती है और उनके मन में धर्म के नाम पर ऐसी अंधभक्ति है कि वे धर्म के विरुद्ध कुछ भी बात सुनना नहीं चाहते हैं और धर्म के विरुद्ध कोई बात सुनने पे वे गुस्सा हो जाते हैं, क्रोधित हो जाते हैं। इसलिए लोग धर्म के नाम पर उबल पड़ते हैं। अब अगला प्रश्न है, लेखक ने साधारण आदमी को मूर्ख क्यों कहा है? लेखक ने साधारण आदमी को मूर्ख क्यों कहा है? लेखक के अनुसार साधारण आदमी जल्दी दूसरों की बातों में आ जाता है। साधारण आदमी जल्दी लोगों की बातों में आ जाता है, वह स्वयं सोच विचार नहीं करता, वह दूसरों के कहे अनुसार काम करता है। इसीलिए लेखक ने साधारण आदमी को मूर्ख कहा है। ठीक है, लेखक ने इसीलिए साधारण आदमी को मूर्ख कहा है। अब सच्ची उपासना का अर्थ स्पष्ट करें, ये प्रश्न है। सच्ची उपासना है धर्म, सभी धर्मों का सम्मान करना, अपने आजीवन में सदाचार का पालन करना और सत्य के मार्ग पर चलना तथा मानव की सेवा करना, यही सच्चा धर्म है। अब इस, इसके अलावा कुछ एक एकाध प्रश्न इस प्रकार के हैं कि इसमें ना ये कहा गया है कि देश में धर्म की धूम मची है से लेखक का लेखक का क्या आशय है? देश में धर्म की धूम मची है से लेखक का क्या आशय है? देश में धर्म की धूम मची है से लेखक का आशय यह है कि आजकल धर्म के, देश में धर्म के नाम पर खूब चर्चाएँ, भाषण और सभाएँ, सम्मेलन आदि हो रहे हैं। प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने धर्म को एक दूसरे के धर्म से श्रेष्ठ सिद्ध करने में लगा हुआ है। इस प्रकार देश में चारों ओर धार्मिक कट्टरता कट्टरता का वातावरण हो गया है।
इस प्रकार देश में चारों ओर धार्मिक कट्टरता का वातावरण हो गया है। इस प्रकार लेखक ने धर्म संबंधी जो लोगों की गलत धारणाएं हैं उनको उन, उनके ऊपर विचार स्वयं किया है और पाठक को भी ये विचार करने के लिए उन्हें उन्होंने विवश किया है कि जिससे लोग समझें कि वास्तव में धर्म का स्वरूप क्या है। आज बस इतना ही, शेष अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।